इन्दॉर से सापता है चलने वाली ट्रेन हमसफर में शेहर के लोग अब स्लीपर कोच में सफर कर सकेंगे ट्रेन की इस फुल एसी कोच वाली हमसफर ट्रेन में अब स्लीपर कोच भी लगाया जाएंगे क्योंकि इंदॉर से चलने वाली पूरी वे लिंगम फली एक्सप्रेस में यात्री नहीं मिल रहे है इस वज़ा से कई बार यह ट्रेन गिने चुने यात्रियों को लेकर गंतव की ओर और प्रिस्थान करती है हमसफर ट्रेन इंदॉर से जगनात पूरी वहेदराबाद के लिए हफ़ते में एक दिन चलती है खास बात यह है कि इस ट्रेन का किराया भी कम हो सकता है हालकि अभी यह तै नहीं है कि हमसफर में यह सुवधाई कब से मिलना शुरू होगी पस्चिम रेलवे का कहना है कि रेलवे बोर्ड ने इस सम्मन में आदेश जारी नहीं हुए है परंतु आने वाले दिनों में इस ट्रेन में सामान शुरेणी के कोच लगाए जा सकते हैं जिससे मध्यम वर्गे सफर करने वाले यात्रियों को काफी सुवधा होगी साथी हैदरबाद जाने वाले हमसफर ट्रेन को भोपाल होकर चलाने का प्रस्ताव भी सांसर चंकर लालवानी द्वारा रेल मंत्राले को भीजा गया है लगाए जाए तो रेल मंत्राले के उपर डिपेंड करता है कि वह जैसे निर्देश देगा उसके तहट हम लोग अपने डिविजन पर और हैट क्वाटर पेस पर कारवाई करेंगे यहां तक मेरी जानकारी है रेल्वे ने नितिगर निर्णे लिया है कि हमसाफर एक्सप्रस में अब स्लीपर लगाए जाएंगे अभी तक यह पूरी तरह से वतनकुरी ट्रेन थी और एसी एक ट्रेन डिल्ली से प्रारम भभी हो गई दीरे-दीरे करके हमसाफर एक्सप्रस सब्सक्राइब करना पड़ेंगे रेल्वे को दीरे-दीरे करके सब हमसाफर एक्सप्रस में कुछ कोचे स्लीपर के लगेंगे दौर से जाने लिए दूनों कब तक उम्मी दे आप लोग कोई प्रस्ताफ बोजे बेजा गया कि कब जल्दी ने अल्रेडी प्लान बनाया हु प्रस्ता चंकल ललवाने जन दिया था इसके पूरो समितर जीने भी दिया था उस पर अब रेल्वे ने आल इंडिया टाइम टेवल कमिटी में यह प्रस्ताफ रखा जा रहा है वेस्ट रेल्वे की वर्च कि इसका मार्ग बदला जा इंदोर समय तेश भर में चलने वाली स अब हमसफर की सीटो पर रेल्वे विशेश किराया लगाता है जो 15 फीस्ती होता है वह इस मामले में रेल्वे अधिकारियों का कहना है कि आने वाले समय में रेल मंत्राले ही इस पर निर्णा करेगा कि कब से इंदोर से चलने वाली ट्रेनों में स्लीपर कोच लगाए जाए झागी